रादे रादे जैशे किशना कैसे हैं भक्तो आप सब आई हो पच्छे ही होंगे मैं सिंगीता शर्मा बक्ती वजन दिया के चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ तो भक्तो ये हैं आज के शिंगार दर्सन सभी के तो आप दर्सन कर ली दिये सभी के ये पीछे बैठे हैं लटू गोपाल जी के फ्रेंड और आदरानी और ये छोटे लटू गोपाल और ये केश्वी और केशव और ये हमारी बैठी है राधिका तो राधिका ने आज नत्र बगेरा लगवाई है और ये बैठे है कृष्णा का मुझूट खोड़ा सक तेड़ा हो गया और ये हमारी तुलसी माता के भी दर्शन कर लीजिए और ये बैठे हैं बालकनी में बारिस का आनद ले रहे हैं ये नहा चुके हैं और नहा के तयार वगएरा होके बैठे हुए और यह हो रही है यहां पर बारिस काफी तेज बारिस हो रही है और हमारे यहां पर यह जाल लगा होगा इसलिए तोड़ा साफ नहीं दिख रहा होगा अगर बारिस काफी आ रही है तेज आ रही है बारिस तो आद यह सारे बैठे हैं बालकनी में और इंज्योई लेते हुए बारिस का काफ़ी आनन्दारा इनको और हलकी यलकी बुछारे भी आरी है बारिस की, वैसे हिन नाचुके हैं बारिस में, तो हमने इनको बिठा दिया है बालकनी में, क्योंकि अपने बच्चों को भी बालकनी में हमें बिठाना चाहिए लडू को पाल जी और राधारानी को क्योंकि बारिस अच्छी लगती है बच्चों को भीगना भी अच्छा लगता है और बारिस देखने में भी बच्चों को बड़ा आनन्द आता है तो हमने अपनी गाधरानी और लटू वोपाल जी को बिठा रखा है बालकनी में तो ये बारिस का इंजोई लेते वे आज ये बालकनी में बैठे हैं फिर ये अपना मस्ती करेंगे काफी मस्ती करेंगे तो अब ये अंदर खेलेंगे टोईस ते या फिर भारी अभी तो ये बारिस का इंजोई ले रहे हैं बैठके तो ये हमारे जो लड़ू गोपाल जी के फ्रेंड है इन्होंने ये लिया है और ये कृष्णा ने लिये बस तो ये चलाएंगे बस और राधारानी ने क्या लिया है ये वाला स्कूटर लिया है अब ये चला रहे हैं फिर उसके बाद केशाब बाबू ने लिया ये छोटे वाला स्कूटर ये रहा छोटा सा क्यूट सा स्कूटर है और एक आप ये टॉइस देख सकते हैं तो ये टॉइस इनके पास ही रखा हुआ गुड़ा और ये हमारे कृष्णा और राधिका के खेलने के लिए टॉइस रख दी हमने सारे ये इनी से खेल रहे हैं सारे के सारे और अब ये चलाएंगे स्कूटर स्कूटर पर बैठेंगे स्कूटर चलाएंगे केशव और केशवी और बड़े लड़ू गोपाल जी क्या चलाएंगे बस चलाएंगे और ये इनकी बॉल रख्यों ये इनके पास ही तो ये भार बारिस्त के आने के बाद इन्होंने ये टॉइस निकलवाएंगे खेलने के लिए तो अब इनको हम चलवाएंगे इनके स्कूटर वगेरा भार चलवाएंगे रूम से, इस वाले रूम से मेनी चलाएंगे, भार चलाएंगे ड्रैंग रूम में तो अब ये सब ड्रैंग रूम में आ चुके हैं खेलने के लिए से स्कूटर बगेर चलाएंगे और कोई bus चलाएगा कैसे वाली राधा-रानी छोटी वाले स्कूटर बैढ़गे इस वाले स्कूटर बैढ गेए अब स्कूटर चलेगा तnai ले चलाएगे केशव बाबू तब इनका दोनों का स्कूटर जा रहा है कितना रहें घेड़ते कितना अच्छ SKYHello यह लॉब इनके स्कूटर सामने से आएंगे और यह देखो राधा रानी हो रही है टेड़ी तो यह थक चुके हैं तो यह बैढ़ गए हैं चार पाई पे बीच में को नहीं बैठे हैं यह भी तो अब यह थक चुके स्कूटर चला के अब यह चलाएंगे बस तीनों को तीनों बैठेंगे बस पे तो अब यह बैठ जाएं बस के उपर बस के नीचे सवारी बैठी हो यह तो यह बस के उपर चड़के बैठे हैं अब यह बस में भूम रहे हैं अपना ये लो इनकी बस जा रही है तो अब इनकी बस चला देंगे चलानी तो हमें ही पड़ेगी ये देखो कितना मुस्कुरा रहा है हाथ उपर करके मुस्कुरा रहा है ये अपना इसको भी अच्छा लग रहा है काफी की लड्डू को पाल जी देखो बस के उपर बैठे हुए इसलिए ये मुस्कुरा रहा है अब हम इने उतार देंगे बस से चलो भए अब उतर जाओ सारे के सारे तो भक्तो लड्डू को पाल जी ने कर लिया और देखे साथ और कितना मुस्कुरा रहा हाथ उपर करके और ये सारे के सारे कितनी मस्ती करके बैठे हुए हैं तो अब इस वीडियो का मैं यहीं पर end करूँगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए प्लीज लाइक करें, सब्क्राइब करें और शेयर करना ना भूलें रादे रादे जैशी किशना मिलेंगे आपसे दूसरी वीडियो में और भक्तो मेरी इस्टाग्राम पर भी आइडिया है तो आप मेरे को महाँ पर भी जाके फोलो कर सकते हैं महाँ पर मैं लड़ू गोपाल जी और राधरानी की वीडियो डालती हूँ अच्छी लगे तो मेरे को फोलो कर सकते हैं रादे रादे जैशी किशना